योग निद्रा के लिए तैयार हो जाईए शवासन में लेट जाईए दोनों पैर एक दूसरे से अलग बाहें शरीर के बगल में हतेलिया उपर के और खुली रहे अपने शरीर को, कंबल को, वस्त्र को अच्छी तरह से व्यवस्थित कर लिजिए जिससे आपको योग निद्रा के दौरान अपने शरीर को हिलाने की आवश्रक्ता ना पड़े घड़ी है, बेल्ट है, चश्मा है, सब को लोज कर दिजिए अपने पूरे शरीर को व्यवस्थित कर लिजिए किसी प्रकार के शारीरिक असुविधा नहीं होने चाहिए आखें बंद और योग निद्रा के दौरान आखों को बंद ही रखिएगा योग निद्रा में आपके वर सुनने और अनुभाव करने की ख्रिया के प्रति जागरुक रहेंगे जब आपका शरीर व्यवस्थित हो जाता है जब शरीर में कोई कड़ापन नहीं रहता तब आप अपने मन में कहिए कि अब मैं योग निद्रा का भ्यास करने जा रहा हूँ मैं योग निद्रा का भ्यास करने जा रहा हूँ मैं सोऊंगा नहीं मैं केवल निर्देशों को सुन करके उसके अनुसार अपने मन को शरीर में या आंतरिक अनुभवों में जोडते रहूंगा मन को शरीर से जोड़ना है मन को आंतरिक अनुभवों से जोड़ना है सोना नहीं है सजग रहना है पूरे शरीर का ख्याल पूरे शरीर का ख्याल अब आप पूरी तरह से शान्थ और स्थिर हो जाईए एक लंबी और गहरी श्वास लीजिए और अपने आपको पूर्ण विश्वाम के स्थिते में ले आईए अब अपनी सजगता को दूर से आने वाली आवाजों पर ले जाईए अपने कानों को चौकना रखिए जैसे एक टेप रिकॉर्डर का माइक्रोफोन सभी ध्वनी को पकड़ लेता है उसी प्रकार से आपके कान सभी आवाजों को सुन लेते हैं लेकिन अपने मन को किसी एक ध्वनी में एक आवाज में नहीं टिकाना है सभी आवाजों को सुनते हुए मन को एक आवाज से दूसरे आवाज की ओर ले जाना है दूर की आवाज नस्दिक की आवाज जोर की आवाज धीमे आवाज चलने की आवाज बात करने की आवाज कुर्सी हिलने की आवाज बच्चों की आवाज गाड़ी की आवाज मोबाईल की आवाज सभी आवाजों के प्रती सभी ध्वनियों के प्रती सजग हो जाईए और अपने मन को एक ध्वनी से दूसरे ध्वनी में लेते जाईए अपनी सजगता को एक से दूसरी आवाज की और ले जाईए बिना जाने की आवाज किस चीज की है केवल आवाज को सुनते जाईए सोना नहीं सोना नहीं अब बंद आखों से इस कमरे की दिवारों को छट को और जमीन को देखिए आपका लेटा हुआ शरीर अपने शरीर को जमीन पर लेटा हुआ देखिए शारिरिक स्थिति के प्रती सजग बने रहिए आपका शरीर जमीन पर लेटा है आपकी पूरी सजगता अपने शरीर की स्थिरता पर रहे अब अपने स्वाभाविक श्वास प्रश्वास के प्रती सजग बनिए श्वास गहरी स्वाभाविक और सहज है श्वास में मन को एकागर करने की आउश्श्रिकता नहीं इससे स्वाभाविक प्रक्रिया में बाधा पहुचेगी मेरी आवाज को सुनते रहिए और अपने श्वास के प्रती सजग बने रहिए अब हम योगनिद्रा का भ्यास प्रारम करने जा रहे हैं आप मन ही मन कहिए कि मैं योगनिद्रा का भ्यास करने जा रहा हूँ मैं सोंगा नहीं योगनिद्रा में मैं सजग रहूंगा अब संकल्प लेने का समय है आपने पुर्व के योग निद्रा में कोई संकल्प लिया होगा वह संकल्प सरल और स्पस्ट होना चाहिए जिस संकल्प को आप अपनाए हैं उस संकल्प को स्पस्टता से पुर्ण आत्म विश्वास और सजगता के साथ अपने मन में तेन बार कहिए अब अपनी चेतना को हम शरीर के विभिन्न भागों में घुमाएंगे जितनी श्रिग्रता से संभव हो उतनी ही श्रिग्रता से चेतना को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में घुमाएंगे अगर मैं शरीर के किसी अंग का नाम लेता हूँ तो मेरे साथ आप उस नाम को मानसिक रूप से दुहराना उस अंग को मन में देखना उस अंग के प्रति सजग हो जाना और उस अंग को विश्राम के स्थिति में ले आना इस प्रकार हम अपनी चेतना को शरीर के विभिन्न अंगों से घुमाएंगे पूर्ण सजगता के साथ कलाई नीचे की भुजा केहुनी उपर की भुजा कंधा कांख कमर नितंब दाइजांग घुटना पिंडली, टकना, एडी, तलवा, दाया पंजा, पैर कंगोठा, दूस्ट्री अंगुली, तीस्ट्री अंगुली, जाथ्री अंगुली, पाच्वी अंगुली पूरा दाया भाग, पूरा दाया भाग, पूरा दाया भाग अब अपनी चेतना को बाय भाग में लाना, सोना नहीं, एक बार अपने मानसिक स्थिति को देख लिजिए और स्वयम को स्मरन दिलाईए कि मैं योग निद्रा कर रहा हूँ मैं सो नहीं रहा हूँ बाए हाथ का अंगूठा पहली अंगूली दूसरी अंगूली तीसरी चवथी चार अंगूली और अंगूठा एक साथ हथेली हथेली के पीछे का भाग कलाई नीचे की भुजा केहुनी उपर की भुजा कंधा काक कमर नितंब बाएंजांग घुटना पिंडली तकना एड़ी तल्वा बाएंपैर का पंजा अंगूठा दूसरी अंगूली तीसरी अंगूली चौथी अंगूली पूरा बाया भाग पूरा बाया भाग पूरा बाया भाग अब अपनी चेतना को पीठ पर ले आईए दाया कंधा बाया कंधा दाया पुठ्था बाया पुठ्था दाया नितंब बाया नितंब रेड की हड़ी पूरी पीट पूरी पीट पूरी पीट सोना नहीं है पूर्ण सजगता के साथ मेरे निर्देशों को सुनते जाईए और जैसा कह रहा हूं वैसा मन में करते जाईए अपनी चेतना को अब सामने ले आईए ब्रम्हरंद्र सिर के उपर का भाग उसे ब्रम्हरंद्र कहते हैं मस्तक दाइं भाव बाइं भाव भ्रोमद दाइं पलक बाइं पलक दाइं आक बाइं आक दाया कान बाया कान दाया गाल बाया गाल दाहने नासी का छिद्र बाइं नासी का छिद्र नासी का ग्र उपरी होट नीचे का होट दोनों एक साथ ठुड़ी जबडा गला दाइं छाती बाइं छाती छाती के बीच का भाग पेट नाभी पेट का निचला भाग पूरा दाया पैर पूरा दाया पैर पूरा बाया पैर पूरा बाया पैर दोनो पैर एक साथ पूरा दाया हाथ पूरा दाया हाथ पूरा बाया हाथ पूरा बाया हाथ दोनो हाथ एक साथ दोनों हाथ, एक साथ, पूरी पीट, सामने का भाग, पूरा सिर एक साथ, पैर, हाथ, पीट, सामने का भाग, संपूर्ण शरेर, संपूर्ण शरेर, संपूर्ण शरेर एक साथ, सोना नहीं है, याद दिलाएए स्वयम को कि मैं योग निद्रा कर रहा हूँ, मैं निर्देशों का पालन कर रहा हूँ, सोना नहीं, पूरे शरेर में एक सी चेतना बनाए रखिए, शरेर के प्रती सजग रहिए, पूरे शरेर के प्रती सजग रहिए, पूरे शरेर का ख्याल, अब समवेदनाओं की सजगता शरेर में, अपने शरेर में भारीपन की भावना को जगाईए, भारीपन की भावना, भारीपन का अनुभाव, शरेर के प्रत्येक भाग में, भारीपन की भावना के प्रती सजग रहिए, पूरा शरेर भारी हो रहा है, पूरा शरेर भारी हो रहा है, जैसे जैसे शरेर में भारीपन का भाव बढ़ता है, वैसे वैसे लगेगा कि आपका शरीर जमीन में धस्ते जा रहा है भारीपन के प्रती जागरुग बने रहिए भारीपन के प्रती सचेत रहिए पूरे शरीर में भारीपन का अनुभाव कीजिए अब शरीर में हलके पन की भावना को लाईए हलके पन की भाव को जगाईए शरीर हलका हो रहा है शरीर का प्रतीक भाग हलका और भारहिन हो रहा है ऐसा अनुभाव कीजिए कि आपका शरीर हलका हो रहा है और वह जमीन के उपर तैर रहा है हलके पन की भावना के प्रतेश सजग बने रही है अब स्वयम का निरिक्षण कीजिए कि आप जगे हैं या आपको नेंद आ रही है अपने को मन में कहिए कि मैं जाग रहा हूं और मैं योग निद्रा का भ्यास कर रहा हूं अब अपने मन के बंद आखों के सामने के स्थान में जिसे चिदा काश कहते हैं मन को ले आईए कलपना किजिए कि सामने जो काला पर्दा दिखलाए देता है वह अनंत आकाश है जहां तक आपकी द्रिष्टी जाती है आप अपने भीतर आकाश का विस्तार ही विस्तार देखते हैं इस अंधेरी जगह में मन को एकागर कीजिए और जो कुछ भी इसमें दिखलाई देता है वो आपके मन की ही स्थिती है सिदा काश को देखते जाईए कभी कोई रंग उभरता है कभी कोई आकृती उभरती है कभी प्रकाश का अनुभव होता है कभी अंधकार का अनुभव होता है जो भी हो रहा है केवल साक्षी भाव से देखते जाईए उस अनुभव में लीन नहीं होना है केवल साक्षी भाव से उस अनुभव को देखना है जो कुछ भी दिखलाए देता है वह आपके मन की हिस्थिती है साक्षी भाव से अपने चिदा काश को देखते जाईए कलपना किजिए कि प्राता कालिन समय में आप किसी बगीचे में घूम रही है सुर्योदय नहीं हुआ है और उस बगीचे में एक मात्र आप ही है कलपना कीजिए यह बगीचा बहुत सुन्दर और एकदम शान्त है घास पर ओस पड़ी है आप ओस वाली घास पर चलिए पक्षियों की चहक और उनकी मधुर बोली को सुनिए जो नए दिन की अगवानी में बोल रहे हैं उस बगीचे में सुन्दर सुन्दर फूल लगे हैं अनेक रंग के फूल हैं उन्हें देखिये गुलाब अलग अलग रंग के गुलाब अलग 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 रंग के पुष्प इन पुश्पों के खुश्पों दूर तक महक रही है और इन फूलों के पंखुडियों पर जो ओस की बुंदे हैं उन्हें आप देख रही है पास में ही एक तलाब है जिसमें मचलियां तैर रही है आप बगीचे के सुन्दर पेड़ों के नीचे से गुजर रहे है कुछ पेड़ पत्ते हीन हैं और कुछ पेड़ों पर पत्तिया है बड़े बड़े फैले हुए पेड़ और उचे उचे पेड़ों के बीच आप चलते जा रही है थोड़ी दूर पर एक सुन्दर मंदिर है एक सुन्दर स्थान है उसकी चारों और एक प्रभा मंदल है जब आप उस स्थान में प्रवेश करते हैं तब आपको दिवार पर लगे बहुत सारे संपों के चित्र दिखलाई देते हैं उस थान के जमिन पर आप बैठ जाते हैं आप अपनी आखें बंद कर लेते हैं और शान्त तथास्थिर हो जाते हैं वहाँ पर बैठ करके उस संदर छेत्र में आप गहरी शान्ती और सामंज़स से कानुभाव कर रहे हैं जब तक आप वहाँ पर बैठे हैं शान्ती और सामंज़स से कानुभाव हो रहा हैं अप पुनह अपनी चेतना को बंद आखों के सामने चिराकाश में ले आईए उस चिराकाश के अंधकार को सावधानी से देखिए साक्षी भाव से देखिए चिराकाश में शान्त भाव कानुभाव कीजिए यदि उस मानस पटल पर चिराकाश में कोई द्रिश्य रंग या रूप दिखलाई देता है तो सजग होकर उसे देखते जाईए यदि विचार आते हैं तो उन्हें आने दिजिए चाने दिजिए परंतो साक्षि भाव से उस काले पड़े पर अपनी सजक्ता को बनाए रखिए अब अपने संकल्प को याद किजिए वह संकल्प जो आपने योग निद्रा के पुर्व लिया था उसे स्पष्ट रूप से प्रबल भावना के साथ मन में तीन बार दुहराईए अब अपनी चेतना को बहर मुखि किजिए मानसिक रूप से इस कमरे की छट और दिवार और कमरे को देखिए कमरे के अंदर और बाहर के शोरगुल को सुनिए और अपने मन को पूरी तरह से बाहरी आवाजों की ओर ले आईए कुछ समय तक शांत आखें बंद करके लेटे रहिए और अपने मन को पूरी तरह बाहर के वादवरन से बाहर के आवाजों से जोड़ देजिए अब धिरे धिरे अपने शरीर को हिलाईए जल्दी नहीं कीजिए पैरों को हिलाईए धिरे धिरे हाथों को हिलाईए सिर को हिलाईए गहरिश्वास अंदर ले और धिरे से पूरे शरीर को तानिये और फिर चुपचाप आखों को बंद रखते हुए उठ करके बैठ चाहिए आखें बंद रखिये आखें खोलना नहीं है आखों को बंद रखते हुए उठ करके बैठ जाईए इस तरफ मो करके एक अराम दायक आसन में मेरुदंड को सीधा रखिये दोनों हाथ अपने घुटनों पर या शरीर के सामने जहां पर भी ज्यादा आराम रहे एक बार अपने पूरे शरीर का ख्याल कीजिए एक सहज सरल आसन में आप बैठे हैं मेरुदंड सीधी है दोनों हाथ विश्राम की अवस्था में या तो घुटने के उपर या फिर शरीर के सामने रखे हुए हैं और आखें बंद हैं इस अवस्था में पूरे शरीर का ख्याल कीजिए सिर्श से लेकर पैर तक एक नजर में एक द्रिश्टी में अपने पूरे शरीर को देखी अब शरीरिक स्थिर्ता कानुभाव करते हुए अपने श्वास के प्रती सजग हो जाईए आपका शरीर स्थिर है मुर्तिवत है शरीर में किसी प्रकार की हलचल नहीं पाँच मिनट के लिए अपने शरीर को हिलाना नहीं पाँच मिनट के लिए अपने शरीर को पूर्ण स्थिर्ता में रखना है एक मुर्ति के भाती आपका शरीर स्थिर है और इस स्थिर शरीर में श्वास की क्रिया चल रही है सहज श्वास कल्पना कीजिए कि एक पारदर्शी पाइप ना भी से भ्रूमध्य तक है और उस पारदर्शी पाइप के भीतर आप अपने श्वास को उपर और नीचे आते देखिए अनुभाव कीजिए जिस प्रकार से ब्लट प्रेशर के मशिन में मरकरी उपर और नीचे की ओर आता है उसी प्रकार से श्वास को आप उपर और नीचे की ओर आते और जाते अनुभाव करते जाईए जब हम श्वास लेते हैं तो ना भी से श्वास भ्रूमध्य तक उपर की ओर आती है और श्वास छोड़ते समय भ्रूमध्य से ना भी तक श्वास नीचे की ओर आती है शारिरिक्स थिर्ता और श्वास के आरोहन एवं अवरोहन के प्रतिसजग बने रही है जब श्वास उपर के ओर आती है तब उसे आरोहन कहते है और जब श्वास नीचे की ओर जाती है तब उस प्रक्रिया को अवरोहन कहते है श्वास के आरोहन और अवरोहन को देखते जाईए श्वास को उपर और नीचे आते और जाते देखते जाई श्वास के गतिव को परिवर्थित मत किजिए केवल साक्षि भाव से देखना है मैं श्वास ले रहा हूँ मैं श्वास छोड़ रहा हूँ अब हम लोग श्वास के साथ एक मंत्र का उच्चारण करेंगे पहले आप सुनिये और फिर आप भी शामिल हो जाईए अपने गति में और जो मंत्र का स्पंदन है उस स्पंदन को अपने पूरे शरीर में वाइब्रेट करते और पूरे वातारण में वाइब्रेट होते देखिए ओम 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 करते चाहिए ओम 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 ओम, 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 ओम अम, आम, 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 आम अम, आम, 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 आम अम आम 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 करते चाहिए करते चाहिए अमक्रांग अम आम अम आम आम अम आम अम, आम, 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 आम अम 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 सा में अम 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 ऑम अम, अम, आम अम, अम, आम, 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 आम आम, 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 आम करते चाहिए स्वस्ति प्रजाभ्यः परिपालयंताम न्याये नमार्गे नमहिं महिशा गोब्राम्हने भ्यः शुभमस्तुनित्यम लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु लंबी और गहरिश्वास के साथ लंबे ओम मंत्र का उच्चारण हम लोग करेंगे तीन बार अम् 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 हमारे बात में दुराइएगा असतो मा सद गमया असतो मा सद गमया तमसो मा जोतिर गमया मृत्योर्मा मृतं गमया सर्वेशाम स्वस्तिर्भवतू सर्वेशाम स्वस्तिर्भवतू सर्वेशाम पूर्णं भवतू सर्वेशाम अंगलं भवतू लोका समस्ता सुखिनो भवन्तू ओम्त्रयंबकम्यजामहे सुगंधिम्पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिवबंधनात। प्रवारुकमिवबंधनात। मृत्योर्मुक्षियमामृतात। ओम्सांति सांति सांति ही। ओम्सांति सांति स्टू हरियोम तच्चत हरियोम तच्चत धिरे से आखें खोल लेजिए कि अधिरे से आखें कि अधिरे से आखेंगा कि अधिर्ण कर दोल लेजिए कि अधिरे कि अधिरैक शोल